हेलो एवरिवन वन्स अगेन वेलकम बाक इन यो फेवरेट चैनल त्रिशान्त अकेडमी फ्रिंट्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलहाबाद के टॉप 10 प्लेसिस की जैसे के रास्ट वीडियो मैंने आपको बताया तक कानपूर के टॉप 10 प्लेसिस वैसी आज हम अलहाबाद की वो 10 जगे की बात करेंगे जो एतिहासिक हैं और जिनोंने हिंदुस्तान में अपना एक अलग ही नाम बना रखा है तो चलिए दोस्तों बिना ज़्यादा समय लिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंट्स नंबर 10 पर आता है न्यू यमुना ब्रिज याने की नवीन यमुना सेतु नवीन यमुना सेतु जिसे नैनी ब्रिज के नाम से भी जाना चाता है भारत के सबसे लंबे केबल वाले पुलो में से एक है जी हां दोस्तों यह यमुना नदी पर उत्तर तक्षन दिशा में इस्तेत है तथा यह नैनी छेत्र को प्रियागराज से जोड़ता है यह वर्ष 2004 में पुराने नैने ब्रिज पर यातयात की भीड को कम करने के लिए बनाया गया था पुल का निर्माण हिंदुस्तान कंस्ट्रिक्शन कंपनी और हुंड़े इंजिनियरिंग और निर्माण ने संयक्त रूप से किया था अब फ्रेंट्स प्रियागराज की इस लिस्ट में हम नंबर 9 पर बात कर रहे हैं अलाबाद हाई कोड दोस्तों इलाबाद उच नियायाले मूल रूप से ब्रिटिश राज में भारतिय उच नियायाले अधिनियम 1861 की अंतरगत आगरा में 17 मार्च 1866 को स्थापित किया था जी हैं दोस्तों उतरी पश्चमी प्रांतों के लिए स्थापित इस नियायाधी करण के पहले मुख नियायाधीश थे सर वाल्टर मॉर्गन दोस्तों सन 1869 में इसे आगरा से अलाबाद इस्थांतरित किया गया अब दोस्तों नंबर 8 पर आता है मिंटो पार्क अलाबाद में इस्थित सफेद पत्थर के इस मैमोरियल पार्क में सरस्वती घाट के निकट सबसे उचे शिखर पर चार सिंगों के निशान है फ्रेंड्स लॉर्ड मिंटो ने इसे 1910 में स्थापित किया था 1 नवंबर 1858 में लॉर्ड कैनिंग ने यहीं रानी विक्टोरिया का लोग प्रिय घुशना पत्र पढ़ा था नंबर 7 दोस्तों नंबर 7 पर आता है सेंट कैथिडरल जो की प्रशिद आल सेंट कैथिडरल अलाबाद में दो प्रमुक सड़क के क्रोसिंग परिस्थी थे विक्टोरिया मिमोरियल की डिजाइन भी बनाई थी फ्रेंट्स नंबर 6 पर आता है अलाबाद म्यूजियम जियां दोस्तों प्रियागरा संग्रहाले सिविल लाइन्स शेत्र के हरे भरे कंपनी बाग के नाम से प्रशिद चंदर शेकर आजात पार्क में यह इस्तित है आता है आनंद भवन प्रियागराज में इस्तित नहरु गाधी परिवार का पुर्व आवास है जो अब एक संग्रहाले के रूप में है दोस्तों बस्तुता है यह एक अपेक्शाकृत रूप से नया भवन है जब मोतिलाल नहरु ने इस नए भवन का निर्मान करवाया और अपने पुराने आवास को कॉंग्रेस के कारियों हेतु स्थानिय मुख्याले बना दिया पुराने आनंद भवन का नाम स्वराज भवन कर दिया गया इस नए आवास को आनंद भवन कहा जाने लगा दोस्तों आगे बात करूं तो नहरु और इंद्रा गांधी के जीवन की क तरह से घिरा हुआ यह बाग प्रियाग राज जंक्षन के करीव ही है यहां पर मुगल बादशा जहांगीर के परिवार की तीन लोगों का मकबरा है यहां पर जहांगीर के सबसे बड़े बेटे खुसरो मिर्जा जहांगीर की पहली पत्मी शाह बेगम और जहांगीर की बेट राज कुमारित सुल्तान हिथार बेगम का मकबरा है इन्हें सत्रावी शताबदी में यहां पर दफनाया गया था फ्रेंट्स नमबर तीन पर आता है अलाबाद फोर्ट जी हैं दोस्तों प्रियाग राज के संगम के निकट इस्थित इस किले को मुगल समराट अकबर ने 1583 मे बनवाया था दोस्तों इस किले में तीन बड़ी गैलरी हैं जहां पर उची मिनारे हैं सैलानियों को अशोक स्तंब सरस्वती कूप और जोधा भाई महल देखने की इजाजत है इसके अलामा यहां पर अक्षयवट के नाम से मशूर बर्गत का एक पुराना पेड़ है और प प्रतेक व्यक्ति को इसके बारे में पता होगा दोस्तों आप भी अच्छे से जानते होंगे फिर भी जब बात होती है प्रयाग राज की बात होती है लाबात की तो त्रिवेणी संगम कैसे छूट सकता है दोस्तों हिंदू परंपरा में त्रिवेणी संगम जो है तीन नद हो चुकी थी किन्तु संगम में जवाब आते हैं त्रिवेडी स्नान करते हैं तो ऐसा कहा जाता है यहाँ पर इस जनम की और पुनर जनम के भी पाप धुल जाते हैं क्योंकि यहाँ पर माना जाता है कि गंगा यमना वह सरस्वती का यहाँ पर मिलन होता है फ्रेंड्स नमबर अलाबाद के नामस्तावत दौरे पर आये हुए थे इस दौरे के स्मरणचिन के रूप में 133 एकड़ भूमी पर इस पार्क का निर्मान किया गया था जो शहर के अंग्रेजी क्वार्टर सिविल लाइन्स के केंदर में स्थित है वर्ष 1931 में इसी पार्क में क्रांतिक कार स्वतंदरता सेनानी चंदरशेकर आजाद को अंग्रेजो द्वारा एक भयंकर गोली बारी की वीरगती प्राप्त हुई थी जी हां दोस्तों आजाद की मृत्यू 27 फरवरी 1931 में 24 यानि की 24 साल की उम्र में ही हो गई थी तब से हम इसे चंदरशेकर आजाद पार्क के नाम है तो अल्फरेट पार्क जो है वो राजकुमार अल्फरेट के नाम पर रखा गया था तो फ्रेंट्स अगर मेरे दुवारा बताई हुई जानकारी आपको पसंद आई हो प्रियाग राज के जानकारी आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत बूलेगा चनल पर नए है तो चनल को सब्सक्राइब जरू कर लिए फ्रेंट्स बहुत जल्दी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यों बाबाए